हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम अभाज्य gunakhand vidhi के द्वारा vargmul एवं ghanmul निकालना सीखेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके लिए छह क्वेश्चन लिया गया है, जिसमें से आपको तीन का वर्गमूल निकालना है और तीन का ghanmul निकालना है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए फ्रेंड्स, देखिए वर्गमूल एवं घनमूल निकालने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जब भी आपकी किसी भी संख्या के इकाई के स्थान पे जीरो आए, दो आए, चार आए, छः आए या आठ आए, तो वो संख्या हमेशा आपका दो से हमेशा क्या होगी, वो संख्या कटेगी। इस चीज़ को आप याद रखिएगा। जब भी इकाई के स्थान पे क्या आए फ्रेंड्स, जीरो आ जाए, दो आए, चार आए, छः आए, आठ आए, इसमें से कोई भी एक संख्या आपका इकाई के स्थान पे आता है तो वो संख्या दो से कटती है। जैसे देखिए यहाँ पे हम बारह लिख देते हैं, तो देखिए इकाई के स्थान पे कितना है, दो है। इसमें जब दो का आप भाग देंगे तो ये संख्या पूर्ण रूप से विभाज्य हो जाएगी। इस बात को आप याद रखिएगा। ये जो इम्पोर्टेंट पॉइंट बताए हैं आपका वर्गमूल एवं घनमूल निकालने में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा। तो चलिए फ्रेंड्स वर्गमूल निकालते हैं। पहले सवाल को लगाते हैं। देखिए फ्रेंड्स क्या है, दो सौ छप्पन। दो सौ छप्पन का वर्गमूल निकालते हैं। पहले क्या करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे आप दो सौ छप्पन पहले लिख लीजिएगा। क्या करेंगे, दो सौ छप्पन यहाँ पे लिखेंगे। लिखने के बाद एक इस तरह खड़ी पाई खींचेंगे, एक ऐसे क्षैतिज पाई खींच लेंगे। ठीक है, खींचने के बाद देखिए फ्रेंड्स कैसे लगाएंगे। अभी बताएं फ्रेंड्स, जब भी इकाई के स्थान पे आपका जीरो आए, दो आए, चार आए, छः आए, आठ आए, तो वह संख्या दो से क्या होगी, पूर्णतः विभाजित होगी। देखिए यहाँ पे इकाई के स्थान पे छः है तो ये संख्या आपका क्या होगी, दो से विभाजित होगी। देखिए दो एक यह दो, दो दूना के चार, एक हासिल पत्ता सोलह हो गया, दो आठ सोलह। देखिए फ्रेंड्स, जब अभी भी इकाई के स्थान पे कितना है, आठ है, तो ये भी संख्या दो से विभाजित होगी। दो छः का बारह, दो चौको आठ। फिर दो से देखिए फ्रेंड्स इकाई के स्थान पर चार है, दो से विभाजित होगी। दो तीन छः, दो दूना के चार, फिर दो से कटाइए इसको, दो एक दो, सोलह बार में कटेगा। फिर दो से दो आठ है सोलह, फिर दो से भाग दीजिए, दो चौको आठ। देखिए अभी दो से कट रहा है, फिर दो दूना के चार, और फिर दो से भाग दीजिए, दो एक ये दो। देखिए फ्रेंड्स, ये आपका जब लास्ट में आपका एक बच जाएगा तो यहाँ पे आपका क्या होगा कि यहाँ पे आप रुक जाएंगे, इसलिए कि एक संख्या सिर्फ एक ही से कटता है। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, आपको जब वर्गमूल निकालना है तो वर्गमूल निकालने के लिए क्या करेंगे आप, पहले इस संख्या को क्या करेंगे, यहाँ से देखेंगे। ठीक है, देखिए या यहाँ पे आप क्या करेंगे, पहले लिख लीजिए। देखिए जो संख्या आया है यहाँ पे लिखिए, देखिए कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी कि दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, जब आपको वर्गमूल निकालना होगा तो दो दो का पेयर बनाएंगे। देखिए दो दो का पेयर मतलब एक पेयर ये बन जाएगा, एक पेयर ये बनेगा, एक पेयर ये, एक पेयर ये। जितना पेयर बनता है फ्रेंड्स उसमें आप क्या करेंगे कि देखिए यहाँ पे पेयर बन गया, यहाँ पे एक पेयर का सिर्फ एक दो लिखिएगा, यहाँ से एक दो लिखेंगे, यहाँ से एक दो लिख लीजिए, यहाँ से एक दो लिखिए, इसका आपस में गुणा कर लीजिए। देखिए दो दूना के चार, चार दूना के आठ, आठ दूना के सोलह। फ्रेंड्स ये जो सोलह आपका आ रहा है यही दो सौ छप्पन का क्या हो जाएगा, वर्गमूल होगा। चलिए फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे एक सवाल आपका कंप्लीट होता है। अगला सवाल लगा के बताते हैं, जिससे आपको इसमें यदि थोड़ा डाउट होगा तो अगले क्वेश्चन में ये डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन लगाते हैं। आपका अगला प्रश्न है पाँच सौ छिहत्तर का आपको वर्गमूल निकालना है। तो अभी फ्रेंड्स बताएं, जब इकाई के स्थान पे यदि छः आ जाए तो वो संख्या कितना से कटेगा, दो से। यहाँ से दो से इसको विभाजित कीजिए, भाग दीजिए इसमें। देखिए दो दूना के चार, एक हाथ से सत्रह हो गया, दो आठ सोलह, एक इसमें दो आठ सोलह। फिर दो से में भाग दीजिए। देखिए दो एक दो, दो चौक को आठ, दो चौक को आठ, फिर दो से दीजिए, दो सात चौदह, दो दूना के चार। अभी दो से विभाज्य होगा, दो तिहाई छः, दो छः का बारह। जब भी इकाई के स्थान पर वो पांचों संख्या में से कोई एक संख्या आता है तो वो संख्या हमेशा दो से विभाज्य होगी, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। देखिए दो से कटाइए, दो से कटेगा अट्ठारह बार में, और फिर दो से दीजिए दो नवा अट्ठारह। देखिए फ्रेंड्स अब जब भी नौ आता है तो वह संख्या हमेशा तीन से कटती है, तितली के नौ और तीन एक यम तीन, लास्ट में एक आगे छोड़ देंगे। अब इसको लिख लीजिए, देखिए कितना है, दो गुणे एक दो तीन चार पाँच छः बार दो है, दो तीन चार छः। अब तीन कितने बार है, दो बार है, तीन गुणे तीन। अब वर्गमूल निकालना है फ्रेंड्स, क्या करेंगे अगला स्टेप, आपको यहाँ पे पेयर बना पड़ेगा, पेयर बनाना पड़ेगा, अर्थात यहाँ जोड़ा बनाना पड़ेगा। तो देखिए एक जोड़ा बनेगा, दो तीन चार, यहाँ पे जो जोड़ा बन रहा है देखिए इसके स्थान पे सिर्फ दो लिखेंगे, इसके स्थान पे सिर्फ दो, इसके स्थान पे दो, यहाँ इसके स्थान पे तीन। अब इसका आपस में गुणा कर लीजिए। जब गुणा करेंगे फ्रेंड्स कितना होगा, दो दूना के चार, चार दूना के आठ, आठ त्रिके चौबीस। तो फ्रेंड्स ये जो चौबीस आ रहा है ये पाँच सौ छिहत्तर का वर्गमूल है। तो चलिए फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपका दो सौ छप्पन का वर्गमूल निकाल चुके हैं, पाँच सौ छिहत्तर का निकाल चुके हैं। तो फ्रेंड्स आप एक क्वेश्चन आप लगा के कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, एक का वर्गमूल कितना होगा। चलिए फ्रेंड्स अब ghanmul निकालते हैं। तो आपका अगला प्रश्न है, आपका अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए ghanmul निकालना है, इसके लिए भी तीन क्वेश्चन है। देखिए आपको चौंसठ का ghanmul निकालना है तो यहाँ पे चौंसठ लिखेंगे और इसका अभाज्य गुणनखंड करेंगे। तो जैसे वर्गमूल का अभाज्य गुणनखंड किए फ्रेंड्स, उसी प्रकार इसका भी करेंगे। यहाँ इकाई के स्थान पे चार है तो ये संख्या आपका क्या होगा, दो से विभाज्य होगा। चलिए हमें दो का भाग देते हैं, दो तीन छः, दो दूना के चार, फिर दो से इसको दीजिए सोलह बार में कटेगा, दो से दीजिए आठ बार, दो चौको आठ, दो दूना के चार, दो के ये दो। देखिए फ्रेंड्स ये आपका कट गया। अब चलिए इसको लिखते हैं कितना आया है। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः बार दो है तो इसको छः बार लिख लीजिए, छः बार लिख लीजिए। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, ये छः बार हो गया। देखिए फ्रेंड्स जब भी आपको ghanmul निकालना हो तो आप तीन तीन का पेड़ बनाएंगे, तीन तीन का जोड़ा बना लीजिए यहाँ पे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या होगा कि इसके स्थान पे आप जितना पेड़ बना इसके स्थान पे दो लिखेंगे, इस पेड़ के स्थान पे कितना लिखेंगे, दो लिखेंगे। इसका आपस में गुणा कर लीजिए। देखिए दो दूना के चार, ये जो चार आ रहा है फ्रेंड्स यही चौंसठ का क्या हो जाएगा, ghanmul होगा। तो चौंसठ का ghanmul कितना आया फ्रेंड्स, चार। तो देखिए फ्रेंड्स ghanmul निकालते समय तीन तीन का पेड़ बनाते हैं और जब वर्गमूल निकाला जाता है तो दो दो का पेड़ बनाया जाता है। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे चौंसठ का ghanmul आ गया आपका चार। अब दो सौ सोलह का निकालते हैं तो क्या करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे पहले दो सौ सोलह लिखेंगे और इस प्रकार खड़ी पाई खींचेंगे, इस प्रकार पट पाई खींच लेंगे। अब इसमें देखिए इकाई के स्थान पे कितना अच्छा है तो ये भी संख्या आपका दो से विभाज्य होगा, दो का भाग दीजिए। देखिए दो एक एम दो, यहाँ पे भागना है जीरो रखेंगे, दो आठ सोलह, फिर दो से इसमें दीजिए, दो पाँच दस, दो चौको आठ, फिर दो से दीजिए, दो दूना के चार, दो सात चौदह। देखिए फ्रेंड्स जब सत्ताईस आ जाता है तो ये पता होगा कि तीन का टेबल पढ़ने में सत्ताईस आता है, ठीक है। तो यहाँ पे तीन से कटेगा, तीन नवा सत्ताईस, और अभी बताएं कि नौ कितना से कटता है, तीन से, तीन का भाग दीजिए तितली के नौ और तीन के ये तीन। इसका भी पेड़ बनाइए। देखिए फ्रेंड्स इसका जब पेड़ बनाएंगे तो एक पेड़ ये बनेगा आपका, एक पेड़ ये बनेगा। तो इस पेड़ के स्थान पे सिर्फ दो लिखेंगे, इस पेड़ के स्थान पे सिर्फ तीन लिखेंगे। इसका आपस में गुणा कर लीजिए, तीन दूना के छः। तो फ्रेंड्स कोई भी आपसे पूछे कि दो सौ सोलह का ghanmul क्या होगा, छः होगा। तो फ्रेंड्स इस बात को आप ध्यान रखिएगा। और जो आपको बताएं स्टार्टिंग में कि इकाई के स्थान पे जीरो आ जाए, दो आए, चार आए, छः आए, आठ, इस बात को तो आप हमेशा याद रखिएगा। ये आपके किसी भी संख्या में भाग देने में या विभाज्य करने में आपको आसानी होगी। देखिए इसका यूज करके किसी भी संख्या का हम पता कर लिए कि वह संख्या क से कट रही है, तो वह संख्या जीरो दो चार छः और आठ इकाई के स्थान पर आता है तो हमेशा वह संख्या दो से कटती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपका दो सौ सोलह का आपका ghanmul आ गया कितना, छः। फ्रेंड्स ये आपके लिए रहेगा कि पाँच सौ बारह का घनमूल निकाल के आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखेंगे। यदि क्वेश्चन आपसे नहीं सॉल्व हो पा रहा है तो इसको भी कमेंट बॉक्स में आप लिखेंगे, इसके लिए हम अलग से एक वीडियो बना के आपके लिए अपलोड कर देंगे। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी उसके बारे में कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर लिखें, और ये वीडियो यदि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।